जब शेर जी उठा।
बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में चार मित्र रहते थे। उनमें से तीन बहुत पढ़े लिखे थे, लेकिन उनमें सामान्य ज्ञान की बहुत कमी थी। चौथा हालांकि ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, उसमें बहुत सारा सामान्य ज्ञान था। वह कम से कम जानता था कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है और काफी हद तक व्यवहारिक था। एक बार तीनों विद्वान मित्रों ने अपने भाग्य बनाने के लिए लंबी यात्रा तय करने का निर्णय लिया। वे अपने चौथे दोस्त को अपने साथ ले जाने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि वह पढ़ा लिखा नहीं था। लेकिन आखिरकार वे ऐसा करने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि उन्होंने यह सोचा कि वह भी तो उनका बचपन का मित्र है। जल्द ही चारों दोस्त एक लंबी यात्रा पर निकल पड़े। वे धन बटोरने के अवसर की तलाश में एक शहर से दूसरे शहर घूमते रहे। एक बार जब वे एक घने जंगल से गुजर रहे थे तो उन्हें एक पेड़ के नीचे हड्डियों का ढेर पड़ा मिला। तभी उनमें से एक विद्वान मित्र ने हड्डियों को देखा और कहा, यह हमारे ज्ञान का परीक्षण करने का एक अच्छा अवसर है। ये एक शेर की हड्डियां हैं, आइए इस शेर को फिर से जिंदा करें। फिर उसने सभी हड्डियों को एक साथ जोड़कर एक शेर का कंकाल बनाया और कुछ मंत्रों का जाप किया। उसके बाद दूसरे विद्वान मित्र ने कुछ अन्य मंत्रों का जाप किया और त्वचा, मांस और रक्त उस कंकाल में भर दिए। अब वह शेर जैसा दिखता था, लेकिन बेजान था। तभी तीसरा विद्वान उठकर उस शेर के निर्जीव शरीर में जान डालने ही वाला होता है कि चौथा दोस्त चिल्लाता है और कहता है, रुको, कृपया ऐसा मत करो, इस जानवर को वापस जीवन में लाना खतरनाक साबित हो सकता है। चुप रहो मूर्ख, तीनों दोस्तों ने कहा, आप क्या जानते हैं सीखने और ज्ञान के क्षेत्र में? बेहतर है कि आप अपना मुंह बंद रखें। कृपया एक मिनट रुकिए, चौथा मित्र बोलकर जल्दी से पास के एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ जाता है। उसकी इस हरकत को देखकर तीनों दोस्त हंस पड़ते हैं। उसके बाद तीनों दोस्त उस शेर के निर्जीव शरीर में जान डालते हैं। जैसे ही विशाल शेर जीवित हुआ, उसने जोर से दहाड़ा और तीनों विद्वानों को मार डाला। उसने उनका मांस खाया और घनी झाड़ियों के पीछे छिप गया। नैतिक, सामान्य ज्ञान के बिना ज्ञान बेकार है।